अज्यूम कीजिए एक स्विमिंग कंपटीशन हो रहा है दो लोगों के बीच में। एक जना करंट के साथ स्विम कर रहा है, वही दूसरा जना करंट के अगेंस्ट स्विम हो रहा है। आपको क्या लगता है कंपटीशन कौन जीतेगा? क्या ये कंपटीशन फेयर भी है? ऐसा तो नहीं जो करंट के साथ स्विम हो रहा हो उसे कोई एडवांटेज हो करंट के अगेंस्ट स्विम होने वाले व्यक्ति के साथ। उसी तरह अज्यूम कीजिए दो fund manager है, दोनों के पास अपना अपना फंड है। एक सिर्फ स्टॉक को बाय करता है, वही दूसरा जना सिर्फ स्टॉक को सेल करता है। एक ने थर्टी परसेंट का रिटर्न कमाया है, वही दूसरे ने बारह परसेंट कमाया है। तो आपको क्या लगता है दोनों में से कौन जीता? जीत जानने के लिए ये जरूरी है कि उस वक्त स्टॉक मार्केट ने कैसा परफॉर्म किया है। उसी वक्त अगर स्टॉक फिफ्टी परसेंट से बड़े हैं, देन पहले fund manager ने खराब परफॉर्म किया है, वही दूसरे fund manager ने बहुत अच्छा किया है। तो दोस्तों, हम आज बात करेंगे DANA GALANTE के बारे में, जिन्होंने 1994 से 1997 के बीच में 15% से पैसे कमाए, वो भी सिर्फ शॉर्ट सेल करके। और आश्चर्य की बात यह है कि उसी दौरान नैस्डैक 32% से लगातार बढ़ रहा था और डैना सिंस सिर्फ शॉर्ट किया करती थी, उन्हें एक एडवांटेज था लॉन्ग टर्म पोर्टफोलियो के सामने अपनी पोजीशन हेज करने का, जिस वजह से रिस्क टू रिवॉर्ड बहुत अच्छा आता था, क्योंकि रिस्क तो कंट्रोल हो जाता था दोस्तों, क्योंकि लॉन्ग पोजीशन के सामने आपने इक्वली शॉर्ट पोजीशन बना ली है। डैना के फादर यही इंडस्ट्री के थे, स्टॉक ब्रोकिंग इंडस्ट्री के, इसलिए बचपन से ही डैना समर वेकेशन में अपने फादर के ऑफिस उनकी मदद करने पहुँच जाती थी। उस वक्त कंप्यूटर तो हुआ नहीं करते थे, इसलिए रिटर्न में डैना सब नोट्स लिखा करती थी। डैना ने बड़े होते ही किंगस्टन कैपिटल नाम की कंपनी ज्वाइन की, जहां वो एडमिनिस्ट्रेशन संभाला करती थी। अब जब उनका ट्रेडिंग में प्रमोशन हुआ, उस वक्त के ट्रेडर्स सिर्फ ट्रेड एग्जीक्यूट करने का काम करते थे, यानी जैसा उन्हें बोला जाए बस एग्जीक्यूट कर दो। बट जब ये कंपनी का मर्जर एक दूसरी कंपनी के साथ हुआ तो डैना को फिर से एडमिनिस्ट्रेटिव जॉब मिल गई। उससे बोर होके उन्होंने एटाकेमा इन्वेस्टमेंट कंपनी ज्वाइन करने का फैसला किया, जहां वो स्मॉल कैप फंड संभाला करती थी।
उनके जो इस नई कंपनी में बॉस थे, वो मानते थे कि वो किसी बंदर से भी ट्रेडिंग करवा सकते थे, अगर वो उसे प्लान और अपनी Strategy बता दे, जो सिंपल थी। अगर कोई स्टॉक ऊपर जा रहा हो, उसी के साथ उसकी अर्निंग्स अच्छी हो और साथ ही बहुत लोग उसे रिकमेंड भी कर रहे हो, तो आप सिर्फ उसे बाई कर लीजिए। बट बचपन से डैना को तो शॉर्ट सेलर बनना था और उसे ये मैकेनिज्म कभी नहीं समझता था कि कैसे बिना जाने आप कंपनी को बाय करो। तो डैना ने सोचा, सबको जो करना है करने दो, मैं तो यही करने वाली हूँ। अब एक बार डैना बहुत टेंशन में आ गई, क्योंकि इस कंपनी में जब भी डैना कोई स्टॉक ढूंढती, उसे अपने trader को बताना पड़ता और उनका जो trader था वो पहले अपनी पोजीशन एग्जीक्यूट कर देता और फिर डैना की करता, जिस वजह से उन्हें प्रॉपर प्राइस टू वैल्यू नहीं मिल पाती थी। पर ये भी ज़्यादा समय नहीं चला क्योंकि वो एम्प्लॉय को फायर कर दिया गया। डैना फिर से अपने प्लान में नए स्टॉक्स ढूँढने की खोज में लग गई। डैना को ये जॉब बहुत पसंद आता था क्योंकि वो अपने आप को एक डिटेक्टिव फील किया करती थी कि कैसे एक बंद ताले की चाबी ढूंढो और जब चाबी मिल जाए तो अंदर क्या सरप्राइज मिलने वाला हो वो किसी को भी नहीं पता। फिर कुछ समय बीता और डैना ने डिसाइड किया क्यों ना ये कंपनी छोड़ दी जाए and let's go to a new company, क्योंकि ये कंपनी के जो रूल्स थे वो काफ़ी चेंज हो गए थे। कंपनी ये बोलती थी कि जिस कंपनी में वो इन्वेस्टेड हो उसे आप शॉर्ट नहीं कर सकते। और सिंस कंपनी एक वक्त में हजारों स्टॉक में होती, डैना को लगने लग गया कि एज अ शॉर्ट सेलर उनकी ग्रोथ कम होते जा रही है। डैना हमेशा से सब खुद ही करना चाहती थी, कंपनी ढूंढना, कंपनी ढूँढने के बाद उसका फ्यूचर अर्निंग प्रिडिक्ट करना, उसी के साथ ये देखना कि प्राइस कंपनी का ऊपर जा रहा है कि नहीं, फिर प्रॉपर टाइमिंग के साथ मौका देख के अपनी पोजीशन बना लेना। इसलिए डैना हमेशा एक टॉप डाउन अप्रोच यूज किया करती थी, जहाँ अगर तेल के भाव लगातार बढ़ रहे हो तो वो प्रिडिक्ट कर लेती कि साइक्लिक स्टॉक और इकोनॉमी गिरने वाले हैं। एक दो जॉब और डैना ने स्विच किया और फाइनली 1997 में सिर्फ दो लोगों ने मिलके एक नई कंपनी खोल ली, जहाँ वो सब एनालाइज खुद ही करते और एनालाइज करने के बाद एक प्रॉपर टाइमिंग के साथ स्टॉक खरीदते, जिसमें सपोर्ट का एक बहुत मेजर रोल था। यानी अगर कोई प्राइस ऊपर जा रहा हो तो सपोर्ट के आसपास वो मेजॉरिटी ऑफ द वक्त अपना प्रॉफिट बुक करना प्रेफर करती। उसी तरह अगर मार्केट एक कंसोलिडेशन चैनल में चल रहा हो, तब भी जब सपोर्ट पे आता तो आप अपना प्रॉफिट उसी जगह पे बुक कर लो, ताकि एक अच्छा रिस्क टू रिवॉर्ड हमेशा मेंटेन रहे। अगर आपने कोई शॉर्ट पोजीशन बनाई है और मार्केट ऑल टाइम हाई जा रहा हो तो प्लीज निकल जाओ। डाइवर्सिफिकेशन डैना के लिए बहुत ज़रूरी था। उसी के साथ वो मानती थी कभी भी 0.5% से बड़ा लॉस मत लो। एक बार डैना ने एक स्टॉक को शॉर्ट किया था, अगले ही दिन न्यूज़ आ गई और वो न्यूज़ के चलते वो स्टॉक इतना तेजी से शॉर्ट अप हुआ कि डैना निकल ही नहीं पाई। एक दो दिन बाद किसी तरह उनने अपनी पोजीशन कवर की, बट ये इंसिडेंट ने डैना को शॉक कर दिया था। वो क्वेश्चन करने लग गई कि उन्हें कुछ आता भी है कि नहीं आता है। But never give up attitude के साथ डैना फिर खड़ी हुई और उसी स्टॉक में फिर शॉर्ट पोजीशन बनाई और इस बार उनने काफी तगड़े पैसे छापे। इसी तरह अब हम जानते हैं स्टॉक सिलेक्शन के रूल्स डैना के, जिसमें वो पहले एक कंपनी सिलेक्ट करती है, देखती है मेजॉरिटी लोग कहाँ जा रहे हैं, क्या बुलिश है उस स्टॉक पे कि बेरिश है उस स्टॉक पे। उसी के साथ रिस्क मैनेज करना ज़रूरी है, सही पोजीशन लेना उस स्टॉक के अंदर ज़रूरी है और किस स्ट्रेटेजी से उस स्टॉक को एग्जीक्यूट करना है ताकि कामली उस पोजीशन में डैना बैठ सके। अगर कोई भी स्टॉक का प्राइस आर्टिफिशियली अप हो, उसका पी लगातार बढ़ता हुआ दिखे, तो आपको सिर्फ एक कैटलिस्ट का इंतजार करना है। कैटलिस्ट यानी अगर उसकी फ्यूचर अर्निंग्स एक्सपेक्टेशन गिरने वाली हो, उसका रेवेन्यू एक्सपेंस अर्निंग का रेशियो आपको समझ नहीं रहा हो, धीरे-धीरे कंपटीशन आ रहे हो, उसी के साथ इनसाइडर ट्रेडिंग तो नहीं हो रही कंपनी के अंदर, साथ ही क्या कंपनी अपना मेन बिजनेस छोड़ के दूसरे बिजनेसेस में घुसने का सोच रही है, उसी के साथ क्या कंपनी का मैनेजमेंट प्रॉपर तरीके से परफॉर्म कर रहा है, कंपनी का ऑडिटर क्या सही तरह से अपनी ड्यूटियाँ निभा रहा है, कंपनी पे ज़्यादा कर्जा तो नहीं बढ़ रहा, क्योंकि अगर कर्जा बढ़ेगा तो कंपनी उसी कर्जे के बोझ तले घिर जाएगी। उसी के साथ कंपनी के जो ट्रेड रिसीवेबल्स है, यानी कंपनी को जो पैसे आने वाले हो, उसमें आपको देखना पड़ेगा कोई इश्यूज तो नहीं चल रहे हैं। अगर चल रहे हैं तो ये सब बड़े-बड़े रेड फ्लैग हैं। उसी के साथ कंपनी का रेवेन्यू में ग्रोथ ना दिखना, अर्निंग्स में किसी तरीके का ग्रोथ ना दिखना, साथ ही कंपनी का पीई तो चढ़ ही रहा है, उसी के साथ इन्वेंटरी भी पाइल अप होते जा रही है। ये जो लिस्ट है दोस्तों, ये चीख चीख के आपको एक चीज कह रही है कि कंपनी को शॉर्ट कर दीजिए। उसी तरह अब हम देखते हैं डैना के ट्रेडिंग रूल्स क्या है। तो अगर कोई पोजीशन में 20% से ज़्यादा प्रॉफिट आ जाता है तो वो वन थर्ड पोजीशन कवर कर लेते हैं। तीन परसेंट से ज़्यादा कोई भी स्टॉक में निवेश नहीं करती है। डाइवर्सिफाई हमेशा करना ज़रूरी है, बट 50-60 शेयर में भी डाइवर्सिफाई नहीं करना चाहिए। ये एक्सपीरियंस जो डैना को इतने समय में मिला है वो इसलिए मिल पाया क्योंकि वो मोमेंटम बेस्ड ट्रेडर्स के साथ काम किया करती थी, जिससे उन्हें एंट्री एग्जिट समझी अपनी, ऑल्सो ये समझा कि दूसरे लोग बाई सेल कहाँ कर रहे हैं, और यही आगे चल के डैना का एज बना जिससे वो बहुत पैसे कमा पाए। तो यही थी दोस्तों DANA GALANTE की स्टोरी। इसी तरीके की और ट्रेडिंग वीडियोस देखने के लिए प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा मेरा चैनल RonCho दोस्तों। तब तक के लिए सायोनारा।